पलनवा में झूले ललनवा होई, ललनवा होई, हमने बना लिया सारा खनवा होई, खनवा होई, आके खा लो खाना सजनवा हो, सजनवा हो, पलनवा में झूले ललनवा हो। खाना बन के तो सारा रेडी हो गया है। अब बोलती हूँ देवरानी जी को और आंटी जी को तो वो खा लें। अब खाना खाया जाए, फिर बैठ के थोड़ी देर अपने बेबी को खिलाया जाए। इसके बाद देखते हैं घर को निकला जाए। अम्मा जी परेशान हो रही होंगी, बहुत काम पड़ा होगा वहाँ भी। मेरे भाई बहन, चाचा चाची, ताया ताई, आप सब लोग भी आइए और खाना खाइए। मैंने आज चोखा आलू का और बैगन का बनाया है, दाल चावल सब्जी रोटी सारा खाना बना लिया है। मेरे देवरानी जी को चोखा बहुत पसंद है, तो जब मैंने उनके लिए बनाया तो मैंने सोचा कि देवरानी जी के लिए बाद में, पहले आप लोगों के लिए बनाती हूँ। तो फिर आइए आप भी खाइए, मेरी देवरानी जी भी खाएंगी और हम भी खाएंगे, सब लोग मिलके खाना खाते हैं। फिर बताइए कि हमारे हाथ का खाना कैसा बना है। ऐसी गर्मी में अब सोचो छत में बैठ के खाना बनाया है मैंने। अब जैसा देवरानी जी ने कहा मैंने वैसा मान लिया। बात तो माननी पड़ेगी, बात तो हम सभी की मानते हैं, लेकिन हमारी ना कहीं इज्जत नहीं है, बस इसी बात का कष्ट रहता है हमें। चलो फिर भी कोई बात नहीं, I am happy. हम हमेशा खुश रहते हैं, कहते हैं खुश रहोगे तो मस्त रहोगे, स्वस्थ रहोगे, इसलिए हम कभी टेंशन नहीं लेते हैं। आइए फिर खाना खाते हैं, चलते हैं देवरानी जी से पूछ लें कि खाना लगा के लाए उनके लिए। <laughs> अरे वाह लक्ष्मी बिटिया, तुमने तो आज कमाल ही कर दिया, दिल खुश कर दिया। आह, कितनी अच्छी खुशबू आ रही है, कितना टेस्टी खाना बना होगा। जब इतनी अच्छी खुशबू आ रही है तो खाने में तो आज आनंद ही आनंद है। <laughs> अरे लक्ष्मी बिटिया, सच बात है, तुम्हारा कोई जवाब नहीं है, वाकई में तुम तारीफ के लायक हो। बताओ तो जरा देर में इतना सारा खाना बना के रख दिया और अकेले ऐसे धूप में परेशान होती रही, हमें बुला लेती बेटा। अरे राम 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 राम, कितनी सीधी सादी प्यारी सी लाडो रानी है हमारी, सच में लक्ष्मी लक्ष्मी हो तुम। अरे कोई बात नहीं आंटी जी, अरे खाना तो हम हर जगह बनाते हैं, ससुराल में रहते हैं तब भी बनाते हैं, मायके में रहते हैं तब भी बनाते हैं। अब देवरानी जी के पास आए हैं, उनका मन था खाने का तो हमने बना दिया, इसमें तारीफ वाली क्या बात है, ये खाना वाना तो सभी कोई बनाता है। <laughs> अब हम जा रहे हैं बिटिया, सुनता बिटिया से कह दें, वो शायद बहुत भूखी है, उनको भूख लगी है तो उनको खाना ले आना है। हम जा रहे हैं, उनसे पूछ रहे हैं, अगर वो बोलेंगी ना तो तुरंत लेके आ जाना, जब तक थाली वाली लगा लो। ठीक है आंटी जी, आप पूछिए देवरानी जी से, हम लगा रहे हैं खाना। ओके।
लाओ जब तक थाली वाली लगा लेती हूँ, कहीं देवरानी जी आवाज़ ना देने लगे जो जल्दी जल्दी मैं आधा खाना लगा पाऊँ, आधा लगा ही ना पाऊँ, क्योंकि मुझे थोड़ा थोड़ा डर लगा करता है अपनी देवरानी जी से, तेज है ना, तो मैं सोचती हूँ अगर उनके मुंह से जो निकले मैं तुरंत कर दूँ, कोई कुछ कह ना पाए। मैं हमेशा इसी में परेशान रहती हूँ कि मेरी वजह से किसी को कभी कोई प्रॉब्लम ना हो, लेकिन पता नहीं ऐसा क्या हो जाता है कि कोई ना कोई ऐसी गलती मुझसे हो ही जाती है कि बस लोग मुझसे गुस्सा हो जाते हैं, और मैं ऐसा कभी नहीं चाहती। पता नहीं मनोहर जी अभी तक ऑफिस से नहीं आए, क्या करने लगे? अभी तक तो आ ही जाते थे, आज इतना लेट क्यों हो गए? हो सकता है जाम वाम लगा हो रहा, इसीलिए लेट हो गए हैं। अरे सुनता बिटिया सुनो तो, एक बात सुनो हमारी, आज ना खाना खाओगी तो खाती रह जाओगी, आत्मा तृप्त हो जाएगी। बता नहीं सकते तुमको आज हम खाना के बारे में सोच सोच के कितना खुश हैं। ऐसा खाना हम बहुत दिन बाद खाएंगे। अरे मम्मी क्या बोल रही हो, अब खाने में ऐसा कौन सा वो हो गया जो इतने पूरे दांत निकाले घूम रही हो, क्या हुआ ऐसा? अरे बिटिया तो दांत निकालने की बात कर रही हो, इतना मस्त चोखा बनाया है लक्ष्मी ने, इतना मस्त बनाया है कि अगर तुम वहाँ चली जाओगी ना तो पूरी उतनी जगह महार महार हो रही है। हम छत में जैसे ही गए, आहा, ऐसा लग रहा था वो खुशबू पूरी अपने अंदर भर ले। आलू का चोखा लो, बैगन का चोखा लो, दाल लो, चावल, रोटी, सब कुछ बना के रखी है और इतना अच्छा महक रहा है। अब तुम अपने बबुआ का लिटा दो इधर और खाना खा लो। क्या बात कर रही हो मम्मी जी, सच में जेठानी जी ने इतना अच्छा खाना बनाया है? अरे यार तो फिर बिना देरी किए मम्मी जल्दी जाइए लेके आइए। अरे कहाँ लेके आइए, हम कह के आए हैं कि हम पूछ रहे हैं बिटिया से लेके आओ खाना, तो बोलिए ठीक है आंटी जी पूछिए हम लेके आ रहे हैं। अच्छा जी तो चलो फिर सही है, मंगाओ खाना, लेकिन यहाँ कैसे खाएंगे, यहाँ तो सब बिस्तर इस्तर खराब हो जाएगा, वो भी आके यहीं बैठ जाएगी। एक काम करते हैं चलो बाहर ही बैठ के खाते हैं। ये बात तुमने बिल्कुल सही कही, चलो चलो बाहर। अब वो बना के खिला रही है तो खाने में क्या जा रहा है, उसी से कह देंगे वो खिलाएगी परस परस के। अब हम क्या लाए हैं तो हमें काम मत बताया करो, हमने जब से तुम्हारे बेटा हुआ है ना हम थक गए काम करते करते, तो थोड़ी तुम्हारी माँ है हमारी पर तरस खा लिया करो। अच्छा चलो ठीक है, खा लिया तरस, खुश। अब इनको क्या हो गया है? मेरे खाना खाते टाइम रोना है इनको, है? सब कुछ अभी करना है, ये नहीं कि थोड़ी देर के लिए सो जाओ, लेकिन नहीं, अब इनको रोना है। मम्मी एक काम करो जरा, दूध की बोतल उठाए लाओ, बाहर रखी है, ये ना मुझे ना खाने देगा ना पीने देगा, परेशान करके रखा है इसने मुझे। कभी कभी इसके ऊपर मुझे बहुत गुस्सा आती है। अभी तक सोया पड़ा था, अब बताओ मेरे खाना खाने के टाइम आया तो रोने लगा। चली जाओ जरा दूध की बोतल लाओ, भूखा होगा। अरे ठीक है बिटिया, लाते हैं लाते हैं। और बच्चा है उसको ऐसे नहीं डांटा जाता, छोटा है वो कुछ जानता थोड़ी ना है, दूध का पिया है, है? तो वो तो रोएगा ही।
अरे हाँ वो तो सब ठीक है, लेके आओ, बोतल लगा देते हैं, सब अपना पीता रहेगा, सो जाएगा। हमें भूख लगी, अब आपने बता दिया इतना अच्छा खाना बना तो हमारा दिमाग वहीं पे रखा है। अगर रोए हुए तो लेके बैठ जाना खुद ही। हम हम बिना खाना खाए ना उठने वाले नहीं है। मनोहर जी अभी तक आए नहीं है, मुझे ना टेंशन हो रही है बहुत, मम्मी। पता नहीं जाम में फंसे हैं या छुट्टी नहीं मिली, बेचारे भूखे प्यासे पता नहीं कहाँ होंगे। क्या बताऊँ, मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। एक दिमाग मेरा उधर रखा है, एक खाने पे रखा है, एक बच्चे पे रखा है। करूँ तो क्या करूँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा। अरे ठीक है ठीक है, हम दूध की बोतल ला रहे हैं, उसको लगा दो तो वो जब तक पिएगा और सो जाएगा। खाना तुम खा लो, दामाद जी आ रहे होंगे, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अरे वो आदमी लोग हैं, उनकी क्या चिंता फ़िक्र करना है। वो तो सात समुंदर पार करके भी आ जाते हैं। देखो बिटिया, ज़्यादा मत सोचा करो, दिमाग में ज़्यादा ज़ोर मत डाला करो, आराम से टेंशन फ्री रहा करो, समझ गई? अच्छा चलो, हमारा ना मुँह में पानी आ रहा है बार बार लहर ताजी रखा है हमारा, चलो खाना खाने हम जा रहे खाने। अरे दूध की बोतल लाओगी तब तो जाऊँगी। अरे ठीक है, ला रहे हैं। लो पकड़ो, पिला दो उसको दूध। हाँ हाँ ठीक है। चलो बेबी तो सो गया, अब शोर मत मचाना मम्मी, चलो चुपचाप। अब वो सो गया, ऐसे पीता रहेगा, चलो खाना खा लिया जाए। अरे ठीक है ठीक है, आओ। अब उसी के पास से बोलोगी तो वो जग जाएगा, धीरे से आओ। अब चलो। आंटी जी कब गई थी खाना के लिए पूछने, अभी तक नहीं आई हैं। जाती हूँ मैं भी देख के आती हूँ, पूछ के आती हूँ। पता नहीं ये लोग भी कितने सुलुर सुलुर काम करते हैं। पूछने गई थी खाना लग रहा सो गई। पूछने उछने नहीं जाती हूँ, सीधे खाना लेके ही चली जाती हूँ। अरे मम्मी आप बैठ गई इधर, जाओ बोल के आओ जेठानी जी से खाना लेके आए। अरे उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम खुद ही खाना लेके आ गए। क्या बात है जेठानी जी, सच में आप कमाल की हैं, आपका कोई जवाब नहीं है। अरे क्या हुआ देवरानी जी, लो पकड़ो, पहले खाना खाओ, बाद में बात करना। आंटी जी आपके लिए भी लाए खाना? हाँ बेटा हमारे लिए भी लाओ, हमारे घुटनों में बहुत दर्द हो रहा है, वरना हम खुद ले आते जाके। चली जाओ तुम ही ले आओ। ठीक है ला रहे हैं। क्यों मम्मी झूठ क्यों बोल रही, कहाँ घुटनों में दर्द हो रहा है? अरे चुप रहो बिटिया, तुम ना हमारे बीच में मत बोला करो। हमारा काम करने का मन नहीं है, हम झूठ बोल रहे हैं, उससे झूठ बोल बोल के काम करा रहे हैं। अरे तो क्या हो गया, वहाँ भी तो पूरे दिन पर्वतिया रगड़े रहती है, आज हम करवा लेंगे तो क्या हो जाएगा। अब बिटिया हमारी बात सुनो ना, इसको पुसला पोट के रखना यहीं पे अपनी जेठानी को, बहुत काम की है, जाने मत देना, फुल सेवा करेगी तुम्हारी। मम्मी पता नहीं क्या क्या सोचती रहती हो फालतू की चीजें। हम नहीं रोकेगी तो जबरदस्ती थोड़ी ना रोक लेंगी कि बांध के डाल लेंगी। ऐसी बातें करती हो कि बता नहीं सकते।
खा लो आंटी जी खाना। ठीक है ठीक है बिटिया। किसी को कुछ चाहिए तो नहीं, बता देना। अरे नहीं जेठानी जी, अभी किसी को कुछ नहीं चाहिए, अपने लिए भी तो ले आइए खाने के लिए। आप नहीं खाओगी क्या? हाँ बिटिया, हम तो भूल ही गए थे पूछना। तुम भी खा लो लक्ष्मी बिटिया। नहीं आंटी जी, अभी हम नहीं खाएंगे। खाना बनाते बनाते ना भूख मर जाती है, तो तुरंत खाने का मन नहीं करता है। खाएंगे लेकिन थोड़ा रुक के खाएंगे। आप लोग खाइए और बताइए खाना कैसा बना है। लक्ष्मी बिटिया, खाने की बात तो ना करो, खाना तो लाजवाब बना है, इतना टेस्टी इतना टेस्टी कि बता नहीं सकती हूँ। मेरा मन तो करता है बेटा कि दो चार दस दिन रुक के ना तुम मुझे ना डेली बना के खिला दिया करो तो मेरा पेट भर जाया करे। बहुत दिन से ना इतना टेस्टी खाना खाने को नहीं मिला मुझे। शायद मैं अपनी ज़िंदगी में पहली बार इतना टेस्टी खाना खा रही हूँ, तो मुझे बहुत खाना खा खा के खुशी हो रही है। एक काम करना लक्ष्मी बेटी, अब तुम जाना नहीं, यहीं पे रुकी रहना। जेठानी जी, मम्मी बिल्कुल सही बोल रही है, मेरा भी मन है कि आप यहीं रहो, अभी जाना नहीं। अच्छा बाबा ठीक है, नहीं जाएंगे, खुश। अब खाओ, पेट भर भर के खाओ, और हम जब तक रहेंगे तब तक बना बना के डेली खिलाएंगे आंटी जी को, देवरानी जी को, ठीक है? अच्छा देवरानी जी, बेबी कहाँ पे है? वो सो रहा है, रूम में लेटा है। अच्छा अच्छा ठीक है, फिर मैं सोच रही थी जाती उसी के पास थोड़ी देर लेटती और उसको खिलाती। अरे नहीं जेठानी जी नहीं, उसको मत छूना, वो सो रहा है, फिर वो हमें खाना नहीं खाने देगा। यहीं बैठो और हमसे बात करो, उसके आसपास भी ना भटकना, वो इतना शैतान है कि बता नहीं सकते हैं, वो हमारा खाना खाना हराम कर देगा। लक्ष्मी बिटिया यहीं बैठ जाओ, यहीं हमसे बातें करो। सुनता बिटिया सही कह रही, खाना नहीं खा पाएगी, उसको खाना खा लेने दो, फिर देखना जब जग जाए ना तो तब खिला लेना। अभी यहीं बैठो। अच्छा ठीक है, लो हम बैठ गए, अब आप लोग खाना खाओ आराम से और बताना जिसको जो चाहिए सो हम ला के दे देंगे, ठीक है। और हाँ जेठानी जी, मैं खाना खा के अगर आराम करने चली जाऊँ, सो जाऊँ, तो मनोहर जी आएंगे तो उनको खाना खिला देना। और जब वो लेटने जाएं तो एक गिलास उनको दूध गुनगुना करके थोड़ा सा गर्म करके दे देना, क्योंकि वो खाना खाने के बाद एक गिलास दूध पीते हैं जब सोने जाते हैं, ठीक है? ठीक है देवरानी जी, परेशान मत हो, हम दे देंगे, हमें सब पता है। तुमसे पहले हम ही आए थे इस घर में, तो हम सब जानते हैं, उसकी टेंशन मत लो, हम सब कर देंगे। ठीक है ठीक है।